हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में एक बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है जो मेरे भी मन में उठता था, अब वो डाउट क्लियर हो चुका है और शायद आपके मन में भी आता होगा कि Vishwakarma Puja 17 September को ही क्यों सेलिब्रेट करते हैं, जबकि बाकी फेस्टिवल का जो डेट है वो चेंज होते रहता है, लेकिन Vishwakarma Puja का डेट चेंज क्यों नहीं होता है, वो हर साल 17 सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है। तो इस वीडियो में इस डाउट को हम क्लियर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Why do we celebrate Vishwakarma Puja on 17th September every year? Lord Vishwakarma is called the architect of gods. Lord Vishwakarma को किसका देवता माना जाता है, किसका भगवान कहते हैं? तो उन्हें हम वास्तुकार, शिल्पकार, जो कोई चीज का निर्माण करता है उनका भगवान किसे कहते हैं? तो लॉर्ड विश्वकर्मा को कहते हैं। And his birth anniversary is celebrated every year on 17 September. और उनका जो बर्थ एनिवर्सरी है वो कब मनाया जाता है? तो वो हर साल 17 सितंबर को मनाया जाता है। अब आप ही बताओ, आपका जो बर्थडे है वो हर साल चेंज होता है क्या? नहीं होता है ना। तो उसी तरह विश्वकर्मा जो गॉड है, लॉर्ड विश्वकर्मा, उनका भी बर्थ एनिवर्सरी कब है? 17 सितंबर को है। और यही वजह है कि हर साल Vishwakarma Puja कब सेलिब्रेट होता है? तो वो होता है हमारा 17 सितंबर को। वही यहाँ पे लिखा है। And his birth anniversary is celebrated every year on 17 September. और उनका जो बर्थ एनिवर्सरी है वो हर साल 17 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। Lord Vishwakarma additionally known as the world's first engineer. और लॉर्ड, लॉर्ड विश्वकर्मा को इसके साथ साथ हम ऐसा भी जानते हैं कि वो दुनिया के क्या है, पहले इंजीनियर है। ऐसा हम लोग आ, आ, कहा जाता है कि वर्ल्ड के जो फर्स्ट इंजीनियर है वो कौन है? तो वो है Lord Vishwakarma. It is believed that along with building for gods, he also made the gods weapon. कह रहा है ऐसा विश्वास किया जाता है कि ये भगवानों के लिए बिल्डिंग तो बनाते ही थे, इसके साथ साथ वो भगवान लोग जितने भी देवताओं थे उनका क्या करते थे, ये औजार भी बनाने का काम कौन करता था? तो वो लॉर्ड विश्वकर्मा करते थे। It is thought in the Hindu religion that Lord Vishwakarma influences all kind of tools and iron items. कह रहा है और ऐसा विश्वास किया जाता है, ऐसा धारणा है, ऐसा जाना जाता है, ऐसा सोचा जाता है, हिंदू धर्म में कि लॉर्ड विश्वकर्मा बहुत ज्यादा किसको प्रभावित करते थे, तो वो टूल्स को, औजार को और जितने भी लोहे के आइटम है उनको क्या करते थे, बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करते थे। That's why people worship their their machinery on this day. और यही वजह है कि लोग अपने अपने घर में जो भी लोहे का आइटम होता है उसका भी क्या करते हैं, पूजा करते हैं। आ, कब? तो Vishwakarma Puja के दिन। तो I hope अब आपका डाउट क्लियर हुआ होगा कि लॉर्ड विश्वकर्मा का बर्थ एनिवर्सरी, उनका बर्थडे कब है, तो 17 सितंबर को है। उन्हें इसके साथ साथ वर्ल्ड का फर्स्ट इंजीनियर भी जाना जाता है। ऐसा विश्वास किया जाता है कि वो भगवान लोगों के लिए घर के साथ साथ उनका औजार बनाने का काम भी लॉर्ड विश्वकर्मा ही करते थे। और वो बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करते थे किसको, वेपन्स को और आयरन आइटम आयरन आइटम्स को। यही वजह है कि हम Vishwakarma Puja के दिन जो भी हमारे घर में लोहा का आइटम हो, जो भी मशीनरी हो, उसका क्या करते हैं, पूजा करते हैं। तो I hope अब आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching this video.